Hello, welcome to Anil megan YouTube channel. बात करते हैं FII DIIs और बड़े बड़े इन्वेस्टर ट्रेडर और एक छोटे ट्रेडर कैसे, उन लोगों का कैसा माइंडसेट रहता है। इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग क्या करके जो है अपना बड़ा प्रॉफिट, सॉरी बड़ा लॉस से बच सकते हैं, ठीक है जी। कौन सी चीज़ आप फॉलो करके बड़े लॉस से बच सकते हैं वो मैं इस वीडियो को एंड में बताऊंगा। और अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्राइब करें और देखने के बाद वीडियो ज़रूर लाइक करें और शेयर करें, ठीक है जी। या आप अभी भी लाइक और शेयर कर सकते हैं। देखो, मुझे सब्सक्राइबर की वैसे ज़रूरत है, सब्सक्राइबर चाहिए ताकि मैं आप लोगों के लिए मोटिवेट हो के मेरा भी दिल करता है, फिर मैं भी खुश हो के आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आता रहूँगा, जिससे जो है मुझे एक मोटिवेशन मिले, ठीक है जी। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। FII DIIs क्या है, जो भी बड़े इन्वेस्टर और ट्रेडर होते हैं वो लोग क्या करते हैं, वो लोग जो अपनी पोजीशन को जो है एक हिसाब से हेज कर लेते हैं, अपने लॉस को पहले डिसाइड कर देते हैं। इसके कंपैरिजन में जो अपना रिटेल है उसका जो है ये लॉस जो है डिसाइड रहता ही नहीं है। वो लोग क्या करते हैं, हमारा क्या टारगेट होता है, हम रिटेल में आते हैं, हमारा टारगेट होता है कि ना तो हमारा दिन का स्टॉप लॉस जो है डिसाइड होता है, ना हमारा टारगेट डिसाइड होता है, और हम लोग जो है बिल्कुल OTM, ठीक है, आउट ऑफ मनी जो है बाय करते हैं और नेकेड पोजीशन लेते हैं, या तो फ्यूचर बाय करते हैं या हम कॉल बाय करते हैं या पुट बाय करते हैं, ठीक है जी। हमारा ये तरीका होता है ट्रेड करना, इसीलिए हम लोग जो है लॉस में है। जो बड़े बड़े हेज फंड है और हम जब लॉस में जाते हैं तो उसको एग्जिट नहीं करते हैं, ठीक है। हमारी ये भी एक बहुत बेकार आदत होती है। और ओवर ट्रेडिंग इतना कि हम जो है आज के दिन ही जो हमने मार्केट से सारे पैसे कमाना, इस तरह से हम ओवर ट्रेडिंग करते हैं, ये भी हमारी एक गलत आदत है। वहीं पे जो है FII और DIIs क्या करते हैं या बड़े बड़े इन्वेस्टर, अगर उनको लगता है मार्केट जो है चौवालीस हज़ार दो सौ से चौवालीस हज़ार छः सौ जाने वाला है, वो लोग जो है फ्यूचर को बाय करेंगे, ठीक है जी। अगर उनको लगता है कि मेरा नीचे भी जा सकता है मार्केट, तो वो डिसाइड करें कि मैंने 200 पॉइंट का लॉस देना है, तो वो जो है 200 पॉइंट नीचे जो अपना पुट बाय कर देंगे, ठीक है जी। यहाँ पे क्या हो गया, अगर मार्केट नीचे फास्ट गिरता है तो पुट जो है उनका बढ़ता रहेगा, ठीक है जी, और 200 पॉइंट का ही सिर्फ उनको लॉस होगा, इससे ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता किसी भी कंडीशन में, ठीक है जी। ये बड़े-बड़े अपने ट्रेडर ये चीज़ फॉलो करते हैं। हाँ, इसमें एक चीज़ और है, इसमें कैपिटल ज़रूर ज़्यादा लगता है, लगभग एक डेढ़ लाख के आसपास आपको कैपिटल लगता है एक लॉ एक लॉट को बाय सेल करने के लिए, ठीक है जी। इसलिए जो है ज़्यादा पैसा छोटे रिटर्न के साथ लगातार प्रॉफिट बनाता है, ज़्यादा पैसा छोटे रिटर्न के साथ लगातार पैसा बनाता है, छोटा पैसा ज़्यादा रिटर्न के चक्कर में लगातार पैसा मराता रहता है, ठीक है जी, यानी कि लॉस करता रहता है। इसलिए इस चीज़ आप ही मेरा कोट समझिए, ज़्यादा पैसा हमेशा ही भी छोटे छोटे रिटर्न के साथ लगातार पैसा कमाता रहता है, यानी बड़े इन्वेस्टर और जो छोटे ट्रेडर है वो बड़े प्रॉफिट के चक्कर में लगातार अपना पैसा लॉस करवाते रहते हैं। और इसमें क्या है, FII DII को जो है लगभग 60 से 70% जो उनको उनका ट्रेड प्रॉफिट में जाता है, और जो हमारे रिटेल है, जो हमारे जो साथी है, उनका 30%। उस दिन भी हम लोग जो जल्दी एग्जिट कर देते हैं। जब भी हमें लगता है कि मूव मिल रहा है उस दिन हम डर के मारे जल्दी एग्जिट कर लेते हैं। हमारा साइकोलॉजी ऐसा ही बना हुआ है, कहीं ना कहीं हमारे को इतने लॉस मार्केट ने दे दी कि हम लोग जो है उस प्रॉफिट में बैठ ही नहीं सकते। इस तरह का जो है मार्केट में हमारे साथ गेम हो चुका है। इसलिए आप लोग इससे बाहर आइए, जब आपके पास टाइम होता है तब ट्रेड कीजिए, जब टाइम नहीं है तब मत ट्रेड कीजिए। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। अब लास्ट में बात आती है, लास्ट में आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने ऐसा करना है, जब भी आप कोई कॉल बाय कर रहे हैं उसके साथ एक पुट भी बाय कर सकते हैं 100-200 का पॉइंट नीचे का, ताकि आपका कॉल पोजीशन हैच रहे। कौन सा करना है, मान के चलो अभी 30 अगस्त को जो आपका एक्सपायरी है, उदाहरण के लिए आपने जो है नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सपायरी का ये दोनों चीज़ें बाय करनी है, उसी एक्सपायरी की मत करनी, वो दोनों भी जीरो हो सकती है। ये मेरी आप लोगों के लिए एक गोल्डन टिप है, ठीक है जी। इसको आप बिल्कुल फॉलो करेंगे तो आप लोग जो प्रॉफिटेबल ज़रूर होगे, ठीक है जी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।